नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में किसी भी प्रश्न के हेडिंग को बना बनाकर कैसे लिखा जाता है। दोस्तों अगर आपको हेडिंग बनाने नहीं आता है या फिर आपको हेडिंग बनाने में कोई भी दिक्कत होता है तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रश्न का हेडिंग बना करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि किस तरीके से हेडिंग बनाया जाता है। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और प्रश्न का हेडिंग बना करके सीखते हैं। दोस्तों मान लीजिए कि आप एग्जाम में बैठे हुए हैं और आपको क्वेश्चन पेपर मिल गया है और आपके क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आ गया कि सैन्य विज्ञान से आप क्या समझते हैं, विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए, ये क्वेश्चन आ गया। अब दोस्तों आप इस क्वेश्चन का हेडिंग कैसे बनाएंगे, इसका उत्तर कैसे लिखेंगे, ध्यान से समझिए। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ करके समझने की कोशिश करना है कि क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा जा रहा है। उसके बाद से दोस्तों क्वेश्चन को पढ़ करके देखना है कि क्वेश्चन के अंदर कौन कौन से पॉइंट दिए हुए हैं जिसका इस्तेमाल करके आप हेडिंग बनाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग क्वेश्चन को पढ़ करके समझ लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि सैन्य विज्ञान से आप क्या समझते हैं, विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए। यानी कि सैन्य विज्ञान क्या होता है, सैन्य विज्ञान से आप क्या समझते हैं, सैन्य विज्ञान के बारे में बताना है। उसके बाद से दोस्तों सैन्य विज्ञान का विस्तारपूर्वक वर्णन करना है। अब दोस्तों चलिए हम लोग पॉइंट को देख लेते हैं, कौन कौन से पॉइंट है, कितने पॉइंट है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला पॉइंट हो जाएगा सैन्य विज्ञान, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों इसका जो मेन पॉइंट है इस क्वेश्चन का सैन्य विज्ञान है, क्योंकि सैन्य विज्ञान के बारे में ही पूछा गया है। अगर आप सैन्य विज्ञान को इस क्वेश्चन से निकाल देंगे तो इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पे पहला पॉइंट हो जाएगा सैन्य विज्ञान। अब दोस्तों दूसरा पॉइंट हो जाएगा आप क्या समझते हैं। उसके बाद से दोस्तों तीसरा पॉइंट हो जाएगा विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए, यानी कि इस क्वेश्चन के अंदर तीन पॉइंट दिया हुआ है जिसका इस्तेमाल करके हम लोग हेडिंग बनाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का पहला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो मैं आपसे हर वीडियो में बताता हूँ कि किसी भी क्वेश्चन का पहला हेडिंग या तो आप परिचय लिखेंगे, या तो प्रस्तावना लिखेंगे, या तो परिभाषा लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का पहला हेडिंग हम लोग लिखेंगे, यहाँ पे पहला पॉइंट दे करके पहला हेडिंग लिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों हम लोग इसका परिभाषा लिखेंगे, यानी कि सैन्य विज्ञान का परिभाषा लिखेंगे कि सैन्य विज्ञान का परिभाषा क्या होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे परिभाषा। अब दोस्तों परिभाषा के अंदर उत्तर में क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन का यानी कि सैन्य विज्ञान से जो रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, हम लोग सैन्य विज्ञान का जो है कि परिभाषा लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और दूसरा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे दूसरा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों कहा गया है कि सैन्य विज्ञान से आप क्या समझते हैं, यानी कि सैन्य विज्ञान से आप जो कुछ भी समझते हैं उसका विस्तारपूर्वक वर्णन करना है, यानी कि सैन्य विज्ञान का जो है कि विस्तारपूर्वक वर्णन करना है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग सैन्य विज्ञान की परिभाषा लिख लिए। अब दोस्तों हम लोग लिखेंगे सैन्य विज्ञान का कार्य क्षेत्र या सैन्य विज्ञान का क्षेत्र। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का दूसरा हेडिंग हो जाएगा सैन्य विज्ञान का सैन्य विज्ञान का क्षेत्र, यानी कि सैन्य विज्ञान का क्षेत्र कहाँ कहाँ है, कौन कौन से क्षेत्र हैं, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने दूसरा हेडिंग लिख लिया। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग पॉइंट नंबर एक देंगे और पॉइंट नंबर एक देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग पहला लिखेंगे इसका कार्य क्षेत्र। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो कार्य क्षेत्र है इसका इसका मेन जो कार्य क्षेत्र होता है दोस्तों, इसका कार्य क्षेत्र होता है युद्ध के, मतलब कि सैनिकों के सैनिकों के क्षेत्र में क्या जाता है या फिर युद्ध के क्षेत्र में क्या जाता है। इसका दो ही कार्य क्षेत्र है। पहला है दोस्तों युद्ध क्षेत्र, युद्ध के क्षेत्र में पहला है दोस्तों युद्ध के क्षेत्र में, और दूसरा है दोस्तों सैनिक क्षेत्र में या फिर सैन्य क्षेत्र में। इसका दो ही कार्य क्षेत्र है, ध्यान दीजिएगा। सैन्य विज्ञान का दो ही कार्य क्षेत्र है, युद्ध के क्षेत्र में और सैन्य के क्षेत्र में। इसमें दोस्तों अनेक उपभाग मिले हुए, यानी कि इसमें से अगर चाहेंगे तो इसमें से दो भाग बना देंगे, इसमें से दो भाग बना देंगे, लेकिन सैन्य विज्ञान का दो ही क्षेत्र है, युद्ध के क्षेत्र में और सैन्य के क्षेत्र में। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरा पॉइंट देंगे दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा हेडिंग लिखेंगे, सैन्य विज्ञान की उपयोगिता। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा सैन्य विज्ञान की, सैन्य विज्ञान की उपयोगिता, यानी कि सैन्य विज्ञान की क्या उपयोगिता है उसके बारे में दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। अब दोस्तों सैन्य विज्ञान की क्या उपयोगिता है, तो यहाँ पे दोस्तों सैन्य विज्ञान की उपयोगिता में हम लोग पहला पॉइंट देंगे और पहला पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग पहला उपयोगिता लिखेंगे राष्ट्रीय भावना जागृत करना, यानी कि जो सैन्य विज्ञान होता है इसकी दोस्तों ये उपयोगिता है कि इससे जो है कि राष्ट्रीय भावना जागृत होती है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे राष्ट्रीय भावना, राष्ट्रीय भावना जागृत करना, यानी कि जो सैन्य विज्ञान होता है उससे राष्ट्रीय भावना जागृत किया जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला हो जाएगा राष्ट्रीय भावना जागृत करना। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और दूसरा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग सैन्य विज्ञान की दूसरी उपयोगिता लिखेंगे, कुशल नेतृत्व क्षमता प्रदान करना। बना बना के थोड़ा लिखना पड़ेगा आपको। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे कुशल, कुशल नेतृत्व, कुशल नेतृत्व क्षमता, कुशल नेतृत्व क्षमता प्रदान करना, यानी कि सैन्य विज्ञान का अध्ययन करने से आप जो है कि युद्ध के क्षेत्र में कुशल नेतृत्व क्षमता प्रदान हो जाती है आपको, आप जो है कि युद्ध के क्षेत्र में अच्छे जो है कि सैनिक बन जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा दूसरा हमारा कुशल नेतृत्व क्षमता प्रदान करना, ये दोस्तों इसकी दूसरी उपयोगिता है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग इसका तीसरा कार्य क्षेत्र लिखेंगे। इसका दोस्तों हम लोग तीसरी उपयोगिता लिखेंगे सुरक्षा व्यवस्था की जानकारी प्राप्त करना, यानी कि जो सैन्य विज्ञान होता है अगर इसका अध्ययन करते हैं आप तो यहाँ पे दोस्तों आपको विस्तार से सुरक्षा व्यवस्था के बारे में भी बताया जाता है। तो इसका तीसरा उपयोगिता हो जाएगा दोस्तों सुरक्षा व्यवस्था, सुरक्षा व्यवस्था की जानकारी प्राप्त करना, बना के आपको लिखना पड़ेगा सुरक्षा व्यवस्था की जानकारी प्राप्त करना, यानी कि किस तरीके से सुरक्षा प्राप्त किया जाता है युद्ध में उसकी जानकारी आपको इसके अध्ययन से मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग चौथा पॉइंट देंगे और चौथा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग इसका चौथा उपयोगिता क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग चौथा उपयोगिता इसका लिखेंगे शांति एवं सुरक्षा की स्थापना करना, शांति एवं शांति एवं सुरक्षा की, शांति एवं सुरक्षा की स्थापना करना, ये दोस्तों इसका हो गया अगली उपयोगिता। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग पॉइंट नंबर पाँच देंगे और यहाँ पे दोस्तों इसकी अगली उपयोगिता लिखेंगे युद्ध के युद्ध के रोकथाम में। यहाँ पे दोस्तों इसका हो जाएगा अगला युद्ध के रोकथाम में, युद्ध के रोकथाम में जो है कि इसकी उपयोगिता की जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग अगला पॉइंट देंगे और अगला पॉइंट देके दोस्तों इसका लिखेंगे कि यौधिक आवश्यकता की पूर्ति, यानी जो भी युद्ध की आवश्यकता होती है उसकी पूर्ति यहाँ पे सैन्य विज्ञान से किया जाता है। यौधिक आवश्यकता की पूर्ति, यौधिक आवश्यकता की पूर्ति यहाँ पे दोस्तों हमारा अगला पॉइंट हो जाएगा यौधिक आवश्यकता की पूर्ति। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने सैन्य विज्ञान की उपयोगिता वाले पॉइंट में यानी कि हेडिंग में हम लोगों ने जो है कि छः पॉइंट लिख लिया। अब दोस्तों अगर आप छः पॉइंट को अगर अच्छे तरीके से लिखेंगे तो आपका कम से कम दो से ढाई पेज या तीन पेज भर जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग चौथा पॉइंट देंगे और चौथा पॉइंट देके दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे सैन्य विज्ञान के लाभ, क्योंकि हम लोगों ने सैन्य विज्ञान की उपयोगिता लिख लिया, उसके बाद से दोस्तों हम लोगों ने सैन्य विज्ञान का क्षेत्र भी लिख लिया। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सैन्य विज्ञान के लाभ, यानी कि सैन्य विज्ञान के क्या लाभ हैं उसके बारे में दोस्तों हम लोग लिखेंगे सैन्य सैन्य विज्ञान के, सैन्य विज्ञान के लाभ, यानी कि सैन्य विज्ञान के क्या लाभ हैं उसके बारे में दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। अब दोस्तों हम लोगों ने चार हेडिंग लिख लिया, लगभग जो है कि हम लोगों ने क्वेश्चन में जो पॉइंट दिया हुआ था हम लोगों ने सभी पॉइंट को कवर कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे कोई भी पॉइंट नहीं बचा हुआ है, तो लास्ट में दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग पांचवा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने इस क्वेश्चन का निष्कर्ष लिख देंगे, यानी कि इस क्वेश्चन का जो भी निष्कर्ष निकलता है यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिख देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो क्वेश्चन था सैन्य विज्ञान से आप क्या समझते हैं, विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए, हम लोगों ने इस क्वेश्चन का हेडिंग बना लिया। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है, परीक्षा में किसी भी क्वेश्चन का हेडिंग अगर बनाना है तो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, उसके बाद से दोस्तों क्वेश्चन को पढ़ने के बाद क्वेश्चन को जो है कि अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा और पॉइंट को देख लीजिएगा कौन कौन से पॉइंट दिया हुआ है, उसके बाद से दोस्तों आप इस तरीके से हेडिंग बना लीजिएगा। दोस्तों मैं लगातार एक ही टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ कि BA परीक्षा में किसी भी प्रश्न के हेडिंग को कैसे बनाया जाए, ताकि मेरा टारगेट है कि जो भी BA के स्टूडेंट है उनको समझ में आ जाए कि परीक्षा में किस तरीके से हेडिंग बनाया जाता है। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर आप एक ही टॉपिक वीडियो क्यों बनाते हैं, अलग टॉपिक वीडियो बनाइए। दोस्तों मैं लगातार आपको इसीलिए बना रहा हूँ वीडियो इस टॉपिक के ऊपर ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए कि BA परीक्षा में किस तरीके से हेडिंग बनाया जाता है, ताकि अगली बार जब आपका पेपर हो तो आपको दोस्तों कोई दिक्कत ना हो हेडिंग बनाने में। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पे स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।